और आम आदमी पाटी मतलब अर्विंद कजरिवाल है उनके पाटी के दूसरे तिसरे नंबर के नेता पहले ही जल जा चुके हैं अगर आच आती है अर्विंद कजरिवाल पर और उनको भी जल जाना पड़ता है तो सवाल लाजमी है कि आम आदमी पाटी का क्या होगा तेकि प पाटी का मुखिया गरफतार हो जाए, पाटी को चलाने वाले लोग अगर होने लगें तो पाटी में भगधर तो मचती है क्या संजय सिंग के गिरफतारी के बाद केजरिवाल की मुस्किलें बढ़ सकती है क्या ऐसे कई सवाल अभी चल रहे हैं राजनीतिक सरगर्मियों में अब साथ ही अभी बात करेंगे इस मुद्दे पर और मनीश सिसो दिया जो उपमुख मंदरी थे दिली के वह पहले ही जेल में जा चुके हैं और अब संजय सिंग के और उसके बाद अब कहा जा रहा है और भी बड़े नाम में अरभींद केजरिवाल अभी बरिश पत्रकार शिरकान प्रतिश जी हैं ये तमाम बातों पर भी बात करेंगे कि आम आदमी पार्टी रहेगी कि और भी तूटे गी ऐसे कई सवाल चल रहे हैं सर जिस परकार से अभी संजय सिंग की गिरफतारी हुई और उसमें बिरासी लाख वाला मामला सामने आ रहा है कई और खुलासे हो रहे हैं तो केजरिवाल की मुश्किले बढ़ सकती है क्या देखिए आम आदमी पार्टी के तीन बड़े नेता जेल में है और यह सब नंबर टू, थ्री, फोर हैं बड़े नेता है सतिंद्र जैन गए जेल, मनी लॉंडरिंग में, फिर इसके बाद मनी इस्टी सौधिया पिछले छे मेने से जेल में है और अब संजय सिंग को इडी ने गिरिफतार कर लिया है संजय सिंग तीसरे नंबर के नेता है, पाटी में प्रोफाइल के हिसाब से पहले नमर पर अर्विंद के जरिवाल, दूसरे नमर पर मनी इस्टी सौधिया, तिसरे नमर पर संजय सिंग आते है तो यह सब तीन नेता चले गए जेल, तो अब बारी किसकी है? अर्विंद के जरिवाल की क्योंकि इडी ने जो करवाई की है, संजय सिंग के खिलाफ, वो गिरफ्तार, इस गुटाले में गिरफ्तार लोगों के बयान के अधार पर किया है तो अब उसी अधार पर अजर्विंद के जरिवाल की भी नकिल कर सकती है इडी और बुधवार चार अक्टूबर को करीब दस घंटे की पुश्टाच के बाद संजय सिंग को इडी ने गिरफ्तार किया था और इससे पहले अमरे अधित बेवहार के आरूप में उनके साथ साथ रागो और चड़ा को भी राजिस वहां से निलंबित किया गया था आपको पता ही है यह सिलसिला कब रुकेगा कहपाना मुश्किल है अगला नंबर किस नेता का होगा यह तो सब के जहन में सवाल है आपको अनुमान सही है अब आम आदमी पार्टी में कोई बड़ा नेता बचाने है अब अर्बिंद के जरिवाल जो मुख्य मंत्री है दिली के वहीं बचे हुए है यहां पर एक बाते हैं कि उसके बाद जो आम आदमी पार्टी में भी तूट फुर्जे से जदियू में होती है क्या आम आदमी पार्टी में भी हो सकती है देखिए दिकत यह है कि अर्भिंद कजरिवाल के इर्दगिर्द घुमने वाली आमादमी पाटी की राजनीती पर इसका असर पड़ेगा है क्योंकि अर्भिंद कजरिवाल मतलब आमादमी पाटी है और आमादमी पाटी मतलब अर्भिंद कजरिवाल है उनके पाटी के दूस जाए पाटी को चलाने वाले लोग अगर गिरफतार होने लगें तो पाटी में भगदर तो मचती है पाटी टूटती भी है जो लॉयल नहीं है मौके की तलास में थे उदूसरी तरफ भागेंगे जैसे बिहार में देखा गया था लालू परसाद यादब चाराग होटाले में जल जाते हैं तो धीरे-धीरे करके एक अक नेता नितीज के पक्च में चले जाते हैं तो अभी भगवंत मान रागव चढड़ा हैं लेकिन क्या भगवंत मान और रागव चढड़ा अर्भिंद के जिरवाल के जगह ले पाएंगे ठीक है एक तो उसमें मुखेवंत्री ही ह जाएंगे तो पार्टी टूटेगी पार्टी में भगदर मचेगी ताया देखिए जो मिडिया की रिपोर्ट से उसके अनुसार सराब घोटाला मामले में अभियुक्त से गवाह बने दिनेस करो रोडा के बयान के बाद संजे सिंग के गिरफतारी हुई है और रोडा ने दिल को पचासी लाग रुपेज दिये जिसका चुनाव में इस्तमाल हुआ बिधान सबा चुनाव में और उसी अधारपन के गिरफतारी हो गई तो इस तरह का बयान तो कोई और भी दे सकता है ना गिरफतार होने वाला व्यक्ति अर्विंद के जिरवाल के बारे में और उसी ब आरूप लग रहा है अब तो कुछ रहा है सवाल कर तो अदमि पाटी के हिल नेता क्यों फश्थ रहे है एक haben Yeah तो और बीपक्ष तो लगतार अरूप लगा रहा है कि सीबीए और इडी का इस्तिमाल स्रकार कर रही है। उसी के इस्तिमाल करके विरुधियों को परास्त कर रही है। लगतार बयानार संजय सिंग ने जिल जाने के पहले भी कहा कि चुनाओ तक होता रहेगा। मतलब उनका तो अरूप यहीं है कि चुनाओ को ध्यान में रखते हुए बीजेपी की सरकार ऐसा कर रही है अर्भिंद केजिरवाल आम आदमी पार्टी का सबसे बड़ा चेहरा है इसमें कोई सक नहीं है और पार्टी के राष्टे स्वयुजक भी है उनका नाम उनके नाम पर डिनर लीडर सिप पूरी तरह से खाली है अब देगे जेडिव में कौन है मैं जेडिवाल के बाद कोई नहीं है उनकी जगह ले सके हां दूसरे तूसरे नंबर के नेता थे जो पार्टी को बचा सकते ते मनिश्य सोधिया चंजय सिंग तो उन पर भी तो चिकन्जा कस गया जल चले गए तो अर्विंद केज्रवाल पर आच आएगी तो पाटी पर भी आच आएगी और जहां तक आपने पूछा कि रागों चड़्धा और भगवंत मानका की भूमिका हम हो सकती है लेकिन रागों को लेकर सवाल है कि क्या इतनी कम उमर में इतनी बड़ी जिम्मारी निभा पाएंगे और भगवंत तो पंजाब के मुख्यमंतरी ही है कि जर्वाल के कृपा से ही है तो पाटी चलाना मुख्यमंतरी बनना दोनों दो चीजे होती है अपने बल पर मुख्यमंतरी नहीं बने के जर्वाल के कृपा पात्र है इससे मुख्यमंतरी बने हुए है और उनके इसारे पाटी चलती नहीं देखिए दिकत छेत्रीयों पाट्यों के साथ अक्सर एदिकत होती है कि एक निता के नीचे सहारे पाटी चलती है यहार में भी वही है अलता लालु के सहारे आर जड़ी अब उनकी जगह उनकी बेटे ने ले लिए तेजस्वियादो ने नितिश कुमार के सारे पाटी चलती है उनकी जगह कौन लेगा कोई सामने नहीं नजर नहीं आता अरभिंद के जिरवाल के साथ भी प्रोब्लम है अखिले सिंग मुलायम सिंग के बाद आ गए तेजस्वि पाटियां है उन्होंने अपने बेटों को विराशत सौप दे है उसमें से कुछ हैं काम्याब है जिससे तेजस्वियादों के यादोंने नेता मान लिया पाटी बच गई लेकिन अरभिंद के जिरिवाल की जगह पर दूसरे पाटी की नेताओं को जो जनता है मान लेगी न देखिए आम आदमी पाटी का कहना है कि यह चुनावी चाल है जि चुनाओ की वजह से आम आदमी पाटी को बदनाम किया जा रहा है आमाद मी पाटी की पैदाश कैसे हुई थी भरष्टा चार को मुद्दा बना करें अव सारे मंत्री उनके बिधायक कई मतलब रिजाइन ह कर ले रहे हैं कर रहे हैं पूरत सोसल साइट पर चलता है बाद सही है देखिए आम आदमी पार्टी की अस्री चिंता एक्सपेंशन की है दिली में तो मजबूत है पंजाब में उसकी स्रकार है लेकिन कई राज्यों में फैलना चाहती है राष्टिक पार्टी के दरजा मिल ग होना है और वहां पर उनकी पाटी अपनी पकड़ मजबूत करना चाहती थी वहां पर अपने मजबूत उपस्तेती दर्च कराना चाहती थी लेकिन अगर अर्भिंद के जवाल ग्रिफतार हो जाएंगे तो असर पड़ेगा और 2013 में दिल्ली वीधांस भाचुनाओं में एक साल पुरानी आमादम पाटी 70 सिटों में से 28 सिटे जितकर दूसरे नमबर पर आई थी उस समय देश में एक सियासी भुचाल आ गया था कि क्या हो गया पाटी भरष्ट ब्यवस्था बदनाम नेताओं घिसी पिटी राजनीती से उबे हुए लोगों के लिए उमीद की खिर असरकार के मंत्री आसी महमद खान पर जब भरष्टाचार के अरोप लगे तो अर्विनिद के जरिवाल ने उन्हें बाहर का रस्ता दिखा दिया वह तो लगतार संकेत संदेश देने कोशिश करते रहें कि उनकी पाटी भरष्टाचार के विरोध में आई थी भरष्टाच से समझाता नहीं कर सकते हैं लेकिन और यहीं दावा भी है पाटी का उनकी पाटी बहुत ही मंदार पाटी है लेकिन जीस तरह से एक के बाद एक उनकी पाटी के निता फस्ते जा रहे हैं सराब घोटाले में उससे विसोशनिता कम हुई है लेकिन आम आदमी पाटी का आरू है सचाई क्या है तो जाज के बाद पता चलेगा लेकि राज नुक्सान होता हो दिख रहा है एक राज नितिक सवाल है लालु प्रसाद यादव नितीज कुमार जैसे ये लोग तो कहीं रहें कि सीवियाई ये वो तो क्या भाजपा इसको अगर हैंडिल कर रही है तो फिर क्य क्या वो चाहती है कि INDI ये जो घटक दल है उससे अरविंद केजरिवाल बाहर हो जाएं ऐसी कुछ बात हैं देखिए भी हो सकता है क्योंकि केंदर सरकार की जांचेजनसी है इडि उसने देश के कई दरजन नेताओं को टार्गेट किया है जारखन के मुख्यमंत्री हेमंद सुरेन भी टार्गेट पर है इडि लगतार उनके पीछे पड़ी हुई है और इसी तरह से नितीस्क मार के भी नेताओं पर भी देखेंगे तो यहां बिहार में एक दो जगवा बिल्कुल रेड हुआ है इडि का कई जेडियू के नेताओं के घरों पर ठेकानों पर कि महिने बाद लुग सुभा चुनाव होना है अभी हाली में ले महीने में आपको तीन विधान सभ्ण जचुनाव हाल में और यह चुनाव का परिणा म लोक्षभा चुनाव का ट्रेलर होगा माना जा रहा है इससे अंदाज लगा है कि BJP के हालत रहेगी, निति शुकुमार को भी इंतजार इसी बात का है, कि जो तीन राज्यों में बिधान सभास चुनाओ और उसके बाद दो राज्यों में और हुने है, तो पांच राजियों के विधान सभाद चुनाओ के नतीजे क्या आते हैं? अगर वो मुधी के पक्ष में आ गया है नितीजी मार देंगे पल्टी अभी हम नहीं कहेंगे नितीज कुमार को सोचना पड़ेगा पल्टी क्या है भाई? नितीजी में कौन पल्टी नहीं मारता है नितीजी सुमार जब तक मुख्यमंत्री है तब ही तक उनकी हमियत है मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ेगा तो कौन उनको प्यार करेगा? कौन उनको गले लगाएगा? तो मुखे मंतरी के कुर्सी पर बनेर रहने के क्लिए जो कुछ भी करते हैं राजनीती में सब जाया जैंज॥ उनकी जगा पर कोई होता तो वह ही करता वही करता आज की राजनीति ताइब तारिक में राजनीती का मतलब नीटी के राज की अस्थापना नहीं है राज सत्ता पर हासिल होना है राज की निती है यह किसी तरसे राज पर कबजा करें पहले था कि नहीं निती के राज की अस्थापना राज निती होती थी अब तो राज पर कबजा की राज निती हो रही है तो ऐसे में निती उसकुमार इधर जाएं उधर जाएं क्या पुटाले में जिस्प्रकार से फस रहें दिल्ली के तीन आम आदमी पार्टी के तीन अहमनेता, सतेंद्र जैन, उपमुख मंत्री मनीश सोदिया ये लोग तो पहले ही जा चुके थे जेल, बीते दिनों संजय सिंग जेल चले गए, अरविंद के जिवाल को लेकर सवाल तेज थी, वोई तमाम बाते समझ रहे थे बरिष्ट पत्रकार श्रीकान पत्यूस जी से, और भी तमाम बाते करते रहेंगे, पॉलिटकल खबरे और भी लाते रहेंगे